असलामुलीकुम डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है तैमूर परवेज और आज हम स्टार्ट करते हैं आटो कैट 2015 में लेसन नम्मर 143 और आज यस लेसन में ड्रॉक करेंगे एक 3D चियर विद यहल्प अफ डिफरेंट कुमांड और यूजिंग अफ स्वीप कुमांड एंड कुमांड की यूजिस देखेंगे और इसके लावा हो टो एड माटिरियल एंड 3D आबजेक्ट के 3D आबजेक्ट में आप किस तरह माटिरियल को अप्लाय करते हैं रेंडर किस तरह करते हैं इस चीज़ को पर आज हम डिसकस करेंगे तो इसके लिए मैं आटो कैट को उपन क करें लेकते हम अगैनेमनल और मैं आपको आज बताताच हम आज धुरायंग डॉा करनी है जो 3D मॉडिलिंग करनी हो अप इस तरह कर चैरिट को आज़ह लेंगे तो इसके लिए मैं आटो कैट को ऊपन कրता हूं यू ट्राइंग लेता हूँ और यहां से इसको मैं लाओंगा जी फ्रेंट व्यू में फ्रेंट व्यू में राने कब यूस्यास आइकन को यूस्य एंटर करके डिस्प्ले एट ओरिजन पॉइंट को अंचेक कर जाएं एक हाँक है और यहाँसे यहाँ से एक अलेेंटर करें टोड़ा सा इस तरह के एंगल तोड़ा सा ऐनकल चेंज उसका 600 ना अनेशी 300 की ओर जेट स्पेस आश एंगल क्या करूब ऑने हैं और यहां से को भी लाइन एक और रोग की बिल्कुल स्ट्रेट एफ़ेट प्रेस करें स्ट्रेट लाइन के लिए एंट 300 अंच अब यहां पर काम करते हैं आप एक आर्क लेंगे एंटर एफ़ेट प्रेस करें इस आर्क के लिए भी आपके अगर यह थोड़ी बड़ी होगे तो आप इसको यहां से कहें चीज़ता है इचे लिए है ओके यहां से भी आप इसी दर आर्क लें कि एंटर अब यहां चाहिए अपने आफसेट लेना इसका ओ इंटर टेन एंटर ज्यादा लेना चाहिए तो आप ज्यादा भी ले सकते हैं अब के कंट्रोल जेट करता हूं भी फिलेट अब ही मैं फिलेट करूं एफ इंटर अंडर इंटर करता हूं देखता हूं फिलेट कितना होगा सुरी एफ इंटर आर इंटर हंटर इंटर इंटर के सेंडर मैं इसको फिलेट कर दिया है अब मैं इसको आफसेट लेता हूं करता हूँ स्पेस्पेस करता हूँ सारा जायन हो गया और आफसेट लेता हूँ O ENTER 10 ENTER बलके O ENTER 12 ENTER कर देता हूँ यहां से ओके यहां पर सर्कल लें C ENTER और सर्कल का कौन सा पर लेने टू पॉइंट सर्कल लेने C T R double ENTER और यहां पर यहां पर यवग सर्कल लें C ENTER 2. ENTER C ENTER कॉंसा प्रेंट बलके O ENTER C ENTER 2. ENTER ट्रेंप, टी आर डबल एंटर, ओके, अब यहां पर अपने जो काम करने वह यह क्या करना है, कि आप यहां से एल एंटर करें, एल एंटर, इस कॉर्णर से, यहां तक एक लाइन लेता हूं मैं, मेट पैंट से लाइन लूँगा इसके, एफेर प्रेस करता हूं, त्री एंटर के फास्ट एक लाइन देता हूं, जियाद है, तुम इसको देता हूं जी, त्री एंटर से यह, कंट्रोल जेट, ओके, यहां से इसको आफसर दूँगा, ओ, इंटर, फिफ्टी का आफसर देता हूं, ओके, और, फिफ्टी का यहां से यहां तक, सब्सक्राइए, ओके, अब मैंने जो काम करने हूं यह करने है, कि अब यहां तक तो मैं इसको आफसर देता हूं, और, अब मैं यहां से इसको एल इंटर करता हूं, यहां से इस कौर्नर को आफस में जोड़ता हूं, एल इंटर इस कौर्णर को इसके साथ जोड़ूँगा और इस कौर्णर को इसके साथ जोड़ूँगा बाकि के सेंटर वाले हिस्सों को में डेलीट करूँगा और इसको भी डेलीट करूँगा यहां से और यहां से मैं एल इंटर करता हूँ यहां से L enter यहां से यहां तक सभी है अब यहां तो कि सारा काम कम्प्लीट हुआ कम्प्लीट करने के बाद मैंने जो कम करने है वो करना है मैंने O enter और इसको भी मैं उसेट दूँँगा जी फार इसमपल बोकि इसको आफसेट नहीं देना मैंने यहां पर और काम करूँगा मैं लेकिन यहां से इसको में रौंड करूँगा इसùng में रौंड करूँगा आपने यहां से क्या करने आपने फ tav ऊने प्लिट लेना F in-ter रेजिक सार रेटिस और रेडिएस में गेता है इसको 20 यहां से यहां तक और फिर F Enter, R Enter, Radius 20 यहां तक Radius में ने दे दिया यहां तक अब complete वज़ हो रहा है अब next चो काम करने हो मैं यहां से इसको 3D View में लेके जाओंगा Press Pull Command यूज़ करूंगा Join करता हूँ Press Pull J Enter और मैं आप यहां से Press Pull Command यूज़ करूंगा 300 Enter, सही है और यहां पर मैं इसको भी जाएन करता हूँ J Enter यहां इसको 2D View में लेके जाता हूँ Front View में L Enter Ctrl Z करता हूँ क्योंकि यह गलती होगे मुझसे Ctrl Y J Enter Okay, अब मैं यहां से इसको भी जाइन करता हूँ J Enter Okay, अब यहां से में 3D View में लेके जाऊँगा इसको Top से 3D View में लेके जाऊँगा और यहां पर Press Pull Command यूज़ करते हैं, मैं इसको प्रेस पूल करूँगा J Enter इस रूट कमांड यूज़ करने हैं, अगर Press Pull Command यूज़ वरी थैं इसको यहां से 300 Okay, और अपने इसको यहां से सर्कल एक जाता हूँ C Enter, Circle डूँगा 2 का, Radius 2 बलके कम है, C Enter, Radius देता हूँ 5, Enter और इसको मैं यहां से Sweep Command की वज़द से, Select किया Space और इसको यहां पर Select करता हूँ Sweep Command वज़द से यहां से इसका, इसको मैं Move करूँगा यहां से, Copy करूँगा C, बलके Mirror करता हूँ 3D Mirror करूँगा यहां से इसको मैं, 3D Mirror के लिए आप इसको Move करें इस तरह के View में लेकिया है, और यहां से आप इसको Relastic View में लेकिया है देखें, एक जबता स्चेयर बन गी है, और F7 प्रेस करता हूँ, Guidelines को खत्म करने के लिए अब यहां से इसको मैं, Move करता हूँ, Move करने के 3D Mirror करने के लिए में M, I, Enter, Select करें Space, Mirror के लिए M, I, और आगे यहां पर लिखाओ का Mirror 3D Select करें इसको, इसको Select करें, Space, इसको तीन पॉइंट आपने देनें, First Point, और यहां से F8 प्रेस करका हूँ, यह मिट पॉइंट आगा है, Second Point, Third Point, Enter, Okay, तो यहां पर देखें, हम अब बसी Draw आगे है, अब इस पर Material अप्लाय करने है, तो Material अप्लाय करने का क्या तरीका है, पहले इसको आप डिलीट करें यहां से इनको, यह Fault में लाइने, CTRL Z, किसके को खाली क्या है, यहां से बिल्कुल खाली हो गए, तरीक स्टूर कमांड के वैसे, तो पीछे जारा हो दोबारा, यहां से बिल्कुल, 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 हमें यहां से इसको दोबारे सीवियों में लिए आता हूं, और यहां से इसको थोड़ा सा हमें मूव करता हूं, कोड़ा में ओ, कpciónद राता है sensor cost tag, जाएं जाल में खोड़ा विल्कुल, शाल खोड़ा again, now using presspoo command move 300 enter and copy C move M enter midpoint to point okay now using sweep point draw circle 5 enter sweep command okay using realistic view okay I'll say happy okay I'll say elastic you and job f7 प्रिस कर तूँ okay mirror 3d guant m i mirror 3d select object space first point second point and third point enter mirror ok 3d material apply करना है अपने इस पे तो material के लिए browse material या फिर आप यहां से visualize पे क्लिक करें और यहां से material पे क्लिक करें बोड़ material पे और यहां पर material देते हैं okay material के लिए मैं यहां पे इसको देता हूं जी material here size चुसे इसको भठा दिया अ कि में एक मेटल समां मैं और इसको देना है जो मैं इसको एक तो मैटल देताओ कर फाद होम इसको मेधर मैटal मेटार्यल दोंगा बांने छे मेट्रियल देता हूं प्रक्रास्टिक पर मट्रेव जेता हूं को एगowo यह रूफिंग का कुई अच्छा ता मचील देते हैं आप के तो यहां पर आपके चेर जी कंप्लीट हुई देखें तो आपके यहां पर चेर कंप्लीट होगी है और यहां से इसको डिलीट करने लिए स्लेक करें उसको डिलीट कर दें आपके तो यह थी आपके जी 3D चेर बनाने में तो यह टाइम लगा कुछ कुछ चीज़ें जो गलते हैं कि आपने वह देखी होंगी और यह गलतियों से इंसान और जाए सीखते हैं देखें तो में पसी कंप्लीट हो गया तो मैं शाथ जब भी काम करें काम करते करते आप साथ में जाएन कॉंट यूज करना मत भूलें तो इंशालब नेक्स लेसर में मिलते हैं तब तक अपने बहुत सारा ख्यार रखेगा अपने दौाओं में याद रखेगा खुदा झार डफस